नमस्कार दोस्तों कैसे हैं आप सब उम्मीद करता हूँ कि आप सब लुक्सोस्त होंगे और उक्मी पढ़ाय में ब्यस्त होंगे तो दोस्तों चली देख लिए जाए आज की आकरी साम है क्योंकि कल पर इच्छा होने वाली है बिल्कुल 2016 TGT Biology के जो लोग फार्म डाले थे उनकी एक्जाम जो है उनका कल 9 बजे से 11 बजे के बीच होने वाला है तो चली देख लिए जाए क्यों आज भी देख लिए जाए ऐसे model paper में से और आज लिए आया है हम बहुत ज़्यादा important प्रसनों को हो सकता है कि आज में से कुछ प्रसन कल की exam में आही जाए तो चली देख लिए मेरे दोस्त आज का पहला प्रसन क्या कह रहा है इसको देख लिए पहले प्रसन की तरफ अगर हम बढ़े तो पहला प्रसन क्या कह रहा है इसको ध्यान दिजे मेरे दोस्त कह रहा है induced fit theory ठीक है कह रहा है induced fit theory of enzyme action यानि enzyme के क्रिया करने की induced fit theory was given by किस ने द कीलाइट की इमिल फिसर धे में लकी तीम 중에 का सिद्धान कहा धिया थे। क्या धियत कि देख लेते हैं कि दो नम्बर का सिद्धान क्या कह रहा है। और कुछ लोग भाई, इसमें से लिखते हैं, बाद में किसा आप बहुत जल्दी जल्दी बोलते हैं, क्या मैं जल्दी जल्दी बोलता हूं, दिरे दिरे बोलू, ठीक है, आप लोगों का किस तरीके से मैं सोचता हूं कि टाइम ज्यादा ना इस्पेंड हो, और आप लोगों कौन सा किस प्रकार का प्रोटीन है इसका right answer है D भाई इसका right answer किया है D इसका सही उत्तर है अगर अगले प्रस्न की बात करें कि अगला प्रस्न क्या कह रहा है उसको भी देख लिजिए और बिल्कुल आज आप समुल्यांकन करिए क्योंकि आखरी साम परिच्छा के नाम आपक के इन सेट में से कुछ कोश्चन आपके आई ही जाएं तो देख लिजिए करा कि माइट्रो कांड्रियाल मेंब्रेन जो माइट्रो कालिया मेंब्रेन होती है करा कि में ढफाफ किसकी बनी होती है माली जी यह ऐसा यह क्या है आपकी यह है माइट्रो कांडिया मेरे भाई यह तो इसका है कार्वोईडेट की लिपीड की प्रोटीन तो इसका सही उत्तर क्या है इसका राइट एंसर है लिपो प्रोटीन is the right answer कोष्च नमबर 4 की तरह बढ़ है कोष्च नमबर 4 क्या कह रहा है उसको भी देख लिया जाए 4 नमबर कह रहा है कि the cell organelle ठीक है कोशिकांग which plays an important role जो महातपूर भूमिका निभाता है इन इंट्रासिललर डाइजेशन यहनि अंतर यह जो आंतरिक पाचन है कोशका के अंदर की पाचन में कौन सा कोशिकांग ऐसा है जो भूमिका निभाता है करें इंडोप्लाजमी रेटीकूलम नहीं करें माइटो इसका राइट अंसर क्या है लाइसोसोम लाइसोसोम इस दा राइट अंसर हलकी इसको कहा जाता है कि क्या कहते है स्रावी अंगिया ट्रैफिक पुलिस आपदसिल कहते है इसको माइटोकांडिया क्या है पावर हाउस आपदसिल है यह है पावर हाउस आपदसिल है कोशका का उर्जा घर है और इंडो प्लाजमी रेटी कुलम क्या है इंडो इसको इसको कोशका का क्या का जाता है इंडो इसकेलटन कहा जाता है समझ रहे है तो इसका right answer क्या है मेरे भाई इसके size और number आप chromosome की safe size number को observe करने के लिए best stage कौन सी होती है ऐसा कहराए कहराए interface होता है कि meta page की tilo page की pro page इसका right answer क्या है मेरे भाई इसका सही उत्तर क्या होगा बिल्कुल comment box से में comment करिये और फडाक से बताइए इसका सही उत्तर क्या होगा तो इसका सही उत्तर होगा meta page इसका right answer है और आज भी मेरे भाई मैं आपको एक question से ढूण ढूण करके इसको set up किया हूँ और पूरी आपकी geology पूरी book से मैं इकठा किया हूँ एक एक प्रस्णों को इकठा करके पूरी botny के एक एक चैप्टर से एक एक महत्पूर प्रस्णों को इकठा किया हूँ इसी उम्मिद में कि हो सकता कि आ जाए ठीक है आपके g1 change हो जाए इससे तो देखे आगला question क्या कहा रहा है question number 6 क्या कहा रहा है कहरा synthesis आप DNA है division आप centriole है synthesis आप RNA है कि ester formation है तो इसका right answer क्या है इसका right answer synthesis आप RNA क्या है मेरे भाई इसका right answer है synthesis आप RNA ठीक है अगला question देखे अगले question की तरफ अगर हम बढ़ें तो क्या कहरा है अगला question देखे कहरा है कि a few organism कुछ जिवधारी जिवधारी कुछ जिवधारी are known grow and multiply at temperature of 100 to 108 degree Celsius करा कुछ जिवधारी ऐसे होते हैं जो कि 108 degree Celsius पर भी क्या करते हैं ग्रो करते हैं और multiply भी करते हैं वो किसे बिलांग करते हैं ऐसा प्रसनार आ गया करा कि थर्मोफिलिक सब एरियल फंजाई होते हैं marine आर्की bacteria होते हैं thermophilic sulfur bacteria होते हैं कि hot spring blue green algae होते हैं अर्था sinobacteria तो इसका right answer क्या है अगर यहां होता 100 सी 105 मेरे भाई 100 से 105 degree Celsius तो यह हो जाता सी लेकिन 100 से 108 degree Celsius इसका right answer क्या है इसका right answer है D इसका right answer है क्या भाई 10 का सही उत्तर है अगले question की तरफ अगर बढ़ें तो अगला question क्या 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 रहा है उसको भी देख लिया जाए अगला प्रसन है कि कम समय में जितने ज्यादा ज्यादा प्रसन हम करा दे उतने आप लोगों के लिए बेहतरीन होगा उतना क्या होगा मेरे भाई उतना ही आप लोगों के लिए बेहतरीन होगा तो देखे कह रहा है what is the name of the book written by Aristotle करा अरिस्तू के द्वारा लिखी गई पुस्तक का क्या नाम है अरिस्तू की पुस्तक का क्या नाम है ऐसा करा है करक्सिस्टेमन नेचुरी है कि हिस्टोरिया एनिमेलिया है कि फिलासफी जलोजिक है कि हिस्टोरी नेचुरिली है कौन सा इसमें से राइट एंसर है कि यहाँ पर अरिस्टु की द्वारा कौन से लिखी गई है अरुस्तु की बुक है Historia Animalia ठीक है Historia Animalia थीओ फ्रास्टरस अगर यहां होते तो हो जाता हिस्टोरिया क्या हो जाता philosophy जो botany से संबन दिता है यहां तो जिलोजी है तो Animalia है तो Historia Plantarium हो जाता थीओ फ्रास्टरस की बुक क्या थी Historia Plantarium ठीक है तो इसका right answer क्या है 20 का सही उत्तर है अगला question क्या करा है अगले प्रस्ट की अगर हम बात करें तो देख लीजी अगला प्रस्ट क्या करा है प्रस्ट नमबर 10 कह रहा है कि food vacuul of amoeba इजे ना लागस्ट हो amoeba की जो food vacuul होती है रिक्तिका होती है is the right answer question number 11 क्या कर रहा है इसको देखिए question number 11 कह रहा है the infective form of malaria paracide malaria paracide का infective जो संक्राम का रूप होता है क्या होता है क्रिप्टो जॉइट होता है कि क्रिप्टो मिरो जॉइट होता है कि युनिनुक्लियेट इस्पोरो जॉइट होता है multi-nucleate sporo joint होता है इसका right answer क्या है इसका right answer है uni-nucleate sporo joint is the right answer uni-nucleate sporo joint इसका सही उपतर है अगला question क्या कर रहा है अगले question की तरह बढ़ते हैं कि क्या कर रहा question number 12 बारीश सुरू हो गई मेरे भाई बारीश सुरू हो गई है और साइध आवाज आपको जा रहे होगी बहुत तेजी से बारीश समझ रहे हैं देखिए question number 12 क्या कर रहा है the power of regeneration in sponges is due to sponge में sponge में कर रहा power of regeneration जो होता है किसके कारण होता है तिसो site क्या कर रहा archaeo site scleroblast amoebo site इसका right answer क्या है archaeo site है ठीक है thisocyte तो post-ronaution फ्रदान करती है अगला question देखिए अगले question की तरह question number 13 क्या कर रहा है इसको भी देख लिया जाए कर रहा है कि hypnotoxin is a poisonous fluid produced by hypnotoxin जो होता है hypnotoxin ए poisonous fluid है विसाथ द्राव है कर रहा किसके द्वारा produce होता है कर रहा परिस के द्वारा की end के द्वारा की paracytic protozova के द्वारा की nematocyst के द्वारा तो किसके द्वारा होता है nematocyst of hydra nematocyst of hydra के द्वारा होता है ठीक है इसका right answer क्या हो गया इसका right answer है D अगला question देखिए अगला question की तरह पढ़ते है करा है hookworm में होता है कि pinworm में कि both A and B कि नन इसका सही उत्तर क्या होगा कि intermediate host किस में absent होता है जिसका right answer है both A and B hookworm में भी और pinworm में दोनों में क्या होता है intermediate host absent होता है ठीक है अगला question क्या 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 रहा है अगले question की भी अगर हम बात करें तो देखिए अगला question क्या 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 क्य करा blood vascular system किस प्रकार का होता है, कि olla nice type पिनन आपदीज की portal type किस प्रकार का होता है, देखे, यहाँ close type और open type दो प्रकार का होता है, खुला प्रकार का, रक्त परसंच्णत, त्रौरेख होता है, बंद प्रकार का रखता फ्रसंचन तर्थ, मैंने बताय था आपको उपन याद रखिए, बाकी सब कुछ इसमें क्लोज में कर दीजिए, ओपन में कौन होता है हेमा, मैंने आपको बताय था कि हेमा आपने बाल खुले छोड़ कर चलती है, ऐसे लहरा करके चलती है हेमा, समझ हेमा का मतलब क्या है, यज का मतलब क्या, हेमिकाडेटा, एका मतलब इकाइनोडरमेटा, एम का मतलब मोलस्का, एका मतलब आर्थोपोडा, तो इतने फाइलम का ओपन टाइप होता है, बाकी सब के कितने क्लोज टाइप का, तो यह किसका आर्थोवार मैनी लीडा का है, यह स्कॉर्पियान में यहां कहिole है कि रिस्पारिट्री या उस्पारित्व सागण। खाने हैं, समझ रहे हैं, जिससे आपका भाला हो, आपका कल्यान हो, क्योंकि मेरी ये कही थीम है, आपकी सफलता, मेरी सफलता, समझ रहे हैं, अब बिल्कुल, अगदम कोई टेंसन में नहीं आईएगा, समझ रहे हैं, कर अगदा abdomen of cockroach, is composed of cockroach का, कर तिल्चटे का, जो abdomen भाग होता है, composed बना होता है, कितने सेगिमेंट का, करा 6 सेगिमेंट, 10 सेगिमेंट, 12 सेगिमेंट, और 11, तो कितने सेगिमेंट का होता है, 10 सेगिमेंट का, कितने, 10 सेगिमेंट का बना होता है, काकरोज का, एब डोमेंट, ठीक है, इसका right answer क्या हो गया है, मेरे भाई, इसका right answer हो नहीं, फिस नहीं है, समझ रहे हैं, PC culture हो जाता है, फिस का ध्यान, समझ रहे हैं, कर रहे हैं, PC culture नहीं, यह bird नहीं है, समझ रहे हैं, इसका यह right answer नहीं है, अब यहाँ ध्यान दिजे, थोड़ा सा, यहाँ light कट गई मेरे भाई, light कट गई, और चलिए कोई बात नहीं, फटा right answer, ठीक है, अगले question की बात करें, question number 20 क्या कर रहा है, उसको भी देख लेते हैं, question number 20 की तरफ, देखें, question number 20 कर रहा है, which one of the following is correct, इन में से कौन सा correct है, इस में से, कर रहा है, आर्थोपोडा, रैटिना, ग्रास हो पर, नहीं, कर रहा है, मोलस्का, सिफाइलोपोडा, आक्ट पस, 20 का सही answer है, ठीक है, इसका right answer क्या है, 20 is the right answer, अगला question क्या कर रहा है, question number 20, उसको भी देख लीजे, question number 21, कर रहा है कि, which is unrelated, इसमें से कौन, related नहीं, मतलब कौन भिन है, इन में से ऐसा कर रहा है, कर रहा है, c star, c cucumber, c archin, c squared, इसमें से कौन सा भिन है, इसमें से भिन है, c squared ठीक है, right answer क्या है, c, इसका सही उत्तर है, अगला question देखिए, question number 22 की तरफ बढ़ें, question number 22, बिल्कुल, 100 मुल्यांगन के लिए, आज का आज हम practice set लेकर क्या है, आपके 100 मुल्यांगन के लिए, कि अपना देख लिजे, कि आपकी तयारी कितनी है, बिल्कुल परिछा में, ऐस इसे ही परसन बिल्कुल आने वाले है, करा कि मरमेट्स पर्स रिफर्टू, मरमेट्स पर्स किसे करा, रिफर्स करता है, करा, इग capsule of shark and sketches, कि एक कालोनी आप, sketches and rays, कि brood pouch of sea horse, कि याल आप देवाओ, इसका right answer है, A, is the right answer, इग capsule of shark and sketches, ठीक है, तो 22 का A सही है, अगला question की अगर बात करें, question number 23 क्या करा है, उसको भी देख लिया जा, question number 23, करा कि 23 में, name आ, वीवी पैरस snack, करा, वीवी पैरस, वीवी पैरस मतलब बच्चे देने वाले, मतलब, वीवी पैरस मतलब बच्चे देने वाले, वीवी पैरस मतलब बच्चे देने वाले, करा, इसका right answer क्या है, क Question number 24, कहारा कि a rabbit source resemblance with frog in, ठीक है, कहारा कि rabbit resemble करता है with frog, इसमें से कौन सा ऐसा part है, जो frog से resemble करता है rabbit का, समझ रहे हैं, कहारा, nucleated RBC है, कि oval RBC है, renal portal system है, कि dorsal tubular nerve card है, तो बिल्कुल इसका right answer है, dorsal tubular nerve card is the right answer, डीस का सही उत्तर है, अगले question की अगर हम बात करें, तो अगला question क्या कहारा है, उसकी तरफ बढ़ते है, question number 25, करा, एक food chain start with, एक खादर स्रिंखला कहां से start होती है, एक खादर स्रिंखला कहां से start होती है, करा, dks, nitrogen fixation, photosynthesis, respiration, कहां से होती है, start, एक खादर स्रिंखला कहां से start होती है, ऐसा कहारा है तो इसका right answer है photosynthesis से start होती, कहां से प्रकास translation होगा, तभी तो कुछ होगा, यहां से मिलेगा पौधों को, पौधों में होगा पौधे से फिर चलेगा साकारी, फिर चलेगा मान साहारी, ठीक है, अगला question number 26 की तरफ पढ़ें, question number 26 क्या करा है, उसको देवीत देख लेते हैं, 26 number का question, बिल्कुल फटा-फट के अंदाज में, करा pollutant from motor car exhaust that causes mental disease, यानि कौन सा ऐसा प्रदूसर है, जो motor car के द्वारा निकलता है, pollutant, कौन प्रदूसर का ऐसा निकलता है, motor car योगदारा, जो mental disease उत्पन करता है, कर सरफल dioxide, nitrogen dioxide, mercury, कि lead, इसका right answer क्या है भाई, इसमें इसका right answer है lead, this का सही उत्तर है, अगले question की अगर बात करें, question number 27, question number 27 क्या कह रहा है, इसको भी देख लेते हैं, कह रहा है कि the best habitat for elephants is, ठीक है, कह रहा है कि elephant का सबसे अच्छा जो है, वासिस्थान कहा है, समझ रहा है कि बांदीपूर नेशनल पार्क, कि कह रहा है, सिमली पाल नेशनल समझ रहा है, कह रहा है कि रन्थंभोर नेशनल पार्क, पिंच नेशनल पार्क, किसका right answer है, बांदीपूर नेशनल पार्क, बांदीपूर नेशनल पार्क, क्या है, best habitat for elephants, ठीक है, हाथियों के लिए है, तो इसका right answer क्या हो गया माई, अगला question number 28 की तरफ बगढ़े, question number 28 क् रहा है कि tendon connects, tendon किसको जोड़ता है, करा ligament with muscle, bone with muscle, cartilage with muscle, bone with bone, इसका right answer क्या है, bone with muscle, bone with muscle को जोड़ता है, tendon कहलाता है, ठीक है, तो इसका right answer हो गया, B, B is the right answer, अगला question देखिए, question number 29 की बात करें, तो 29 नमबर में क्या कह रहा है, इसको देखिए, करा RBC count is carried out by, RBC का count किसके कि Hemoglobinometer के दवारा, कि Hemoglobinometer के दवारा, कि Hemocytometer के दवारा, कि Electrocardiograph के दवारा, तो इसमें से किसके दवारा RBC count किया जाता है, तो इसका right answer क्या है, Hemocytometer is the right answer, Hemocytometer, 29 का कौन सा number, C is the right answer, अगला question देखिए, question number 30 की बात करें, question number 30 क्या कह रहा है, इसको देखिए, अच्छा ए आपको बता देना चाहता हूँ, यह हो सकता है कि कहीं वहीं एक्जाम में नहीं आ जाए, अगर आ गया, गडबड़ा गया, तो आप लोगों बहुत घाटा हो जाएगा, कल मैरे एक question था कि Megasporengium, उसका दूसरा नाम क्या है, मेगा इस्पोरेंजियम का दूसरा नाम क्या है तो वहाँ newsless आ गया था, क्योंकि कई भूकों में newsless ही दे रखा है, और मैं भी उसमें confused में आ गया था, क्योंकि मैं आपको बता दू कि मैं भी जो पढ़ा था, वो ही था OYUL, लेकिन हो गया newsless, तो आप समझे, Megasporengium जो other name है, वो किसका है, OYUL का है, तो OYUL वो आप देख Sabaceous Gland are concerned with, Sabaceous Gland are concerned with, किसे concerned करती है करा है, Production of Water, Production of OYUL, Production of Milk, Production of Tear, Sabaceous Gland क्या है, Production of OYUL, इसी की कारणों वसा, हमारी जो सरीर है कैसी होती है, थोड़ी से तैलीव हो जाती है, समझ रहे हैं, अगला Question No.31 की अगर हम बात करें, Question No.31 क्या कह रहा है, इसको देख लिजे, कह रह Dived from the Tissue, समझ रहे हैं, करा नेल ना खूनों, खून जो खूरूर, जो समसींग होती है, किस से वित्पन होते हैं, किस Tissue से वित्पन होते हैं, करा Cartilage, कि है कि Bone है, कि Supporting Tissue है, कि Pithelium है, इसका सही उत्तर क्या है, मेरे भाई, इसका Right Answer क्या है, बिल्कुल बताई दिजे, इ इसका सही उत्तर है, Epithelium, क्या है, Epithelium है, Question No. 32 की अगर बात करें, Question No. 32 क्या करा है, इसको भी देख लेते हैं, करा इसकूल आप Frog and Rabbit and Other Mimels, ठीक है, करा इसकूल खोपड़ी, इस खोपड़ी, करा फ्राग की, Rabbit की और दूसरे Mimels की कैसी होती है, करा मोनो कंडालिक होती है, इसका राइट एंसर क्या है, इसका राइट एंसर है, डाइट एंसर है, इसका राइट एंसर है, डाइट एंसर, ठीक है, आगले Question की तरफ पढ़ें, Question No. 33 क्या करा है, उसको भी देख लिजे, 33 नमबर का Question, करा है कि the joint between incuss and stay piece, incuss और stay piece के बीच का जो joint है, वो क्या कराता है, करा हिंज joint, की gliding joint, की pivotal joint, की ball and socket joint, क्या कराता है, देखें, इसमें भी वही Question, मैं वह ऐसा ही बता रहा हूँ कि इसमें भी दे रखा था, जबकि इसका उत्तर क्या, ball and socket joint, और कहीं कहीं हिंज joint दे रखा था, तो ये क्या है, रॉंग, इसका right इंसर क्या, ball and socket joint, अगला Question, Question No. 34 की तरह बढ़ें, Question No. 34 क्या कहा रहा है, कहा रहा है, कि the number of celery gland present in the human being, मनला मानों में, लार्ग रंथियोग संख्या कितनी होती है, कहा रहा है, पांच जोडी, चार जोडी, दूब जोडी, तीन जोडी, कितनी होती है, तीन जोडी, ठीक है, अधो हनु, अधो जीवार, पायर ब्ली भाई, कारा Oxygen जो ट्रांसपोर्ड होता है, ब्लड में, मेंली किसके द्वारा होता है, कारा कि Blood Plasma द्वारा, Leukocyte, Erythrocyte की Thrombocyte, तो इसका Right Answer क्या होगा, मेरे भाई, सही उत्तर जी, इसका बिलुकुल, कमेंट करके बताईए, क्या होगा इसका Right Answer, इसका Right Answer है, Eryth Erythrocyte is the Right Answer, ठीक है, चली, आगले Question की अगर हम बात करें, कि अगला Question क्या कह रहा है, उसको भी देख लेते हैं, कि अगला Question क्या कह रहा है, ठीक है, चली, Question No.36 की बात करें, तो यहां कह रहा है, The Hormone That Stimulate Heartbeat, वहां कौन सा हर्मोन है, जो Heartbeat को Stimulate करता है, ठीक है, कि धड़ Adrenaline, Adrenaline, इसका Right Answer है, अगला Question, Question No.37 की तरफ चलते हैं, बिल्कुल Marathon Class, बिल्कुल तला तर चलने वाली Class समझ रहें, बिल्कुल देखते जाईए, कह रहा कि a Neffron does not have Loop-Up Henley, एक Neffron जो Loop-Up Henley नहीं होता है, किसमें करा, Frog में, कि Man में, कि Dog में, कि Rabbit में, इसका सही उत्तर क्या पुरे चैप्टर से है, जो लोजी के प्रस्न, करा, Reflex Action is Controlled by Reflex Action, किसके द्वारा कंट्रोल होता है, करा, CNS, TNS, Non-ANS, करा कि Central Nervous System, Peripheral Nervous System, Autonomous Nervous System, किसके द्वारा कंट्रोल होता है, Reflex Action, इसका Right Answer है, CNS, Central Nervous System के द्वारा कंट्रोल होता है, अगर अगले Question की तरफ बढ कि Pressure की Both, न, न, इसमें से, तो Tango Receptor जो होता है, किसके प्रस सेंस्टी होता है, Both, Touch और Pressure दोनों के प्रत, Touch और Pressure दोनों के प्रत सेंस्टी होता है, अगला Question क्या करा है, अगले प्रस्न की तरफ चलते हैं, बिल्कुल, ठीक है, बिल्कुल स्वा मुल्यांकन कर ये हतास नह इसका राइट एंसर है, इसका राइट एंसर है, इसका सही उत्तर है, अगले प्रस की अगर हम बात करें, Question number 41, Question number 41 की, तो वो क्या कह रहा, Question number 41, Correct Sequence of Cell Stages in Spermatogenesis, करा Spermatogenesis का Correct Sequence क्या है, इसमें से बताइए, करा Spermatocytes नहीं, पहले Spermatogonia होता है, क्या होता है, Spermatogonia होता है, तो देख लिजे, Spermatogonia किस में हैं भाई पहले, Spermatogonia देखिए, Spermatogonia यहां है, दूसरे में, और कहीं है, यहां, यहां नहीं होगा, Spermatogonia यहां भी है, तो Spermatogonia है, फिर Spermatocytes होना चाहिए, तो यहां Spermatrix नहीं, Spermatogonia है, फिर Spermatocytes है, फिर Spermatrix है, फ तो question number देखिए, क्या कर रहा है, 42 number का question उसको देख लेते हैं, कर रहा है कि mirror plastic cleavage occurs during the development, किसके development के पाश्याद जो है mirror plastic cleavage होता है, पाज आता है, कर रहा है, human में कि pigeon, dog, fish, frog, यह होता है bird, bird में होता है mirror plastic cleavage, ठीक है, development के दवरान तो bird कौन है, pigeon है कब उतर, इसका right answer क्या है भा अगले question की अगर बात करें, question number 43 क्या कर रहा है, उसको भी देख लेते हैं, 43 number का question, कर रहा है कि cell growth आकर during, cell growth किसके पाश्याद जो है, कर रहा कि growth करती है, cell growth होती है, किसके करण होती है, कर रहा कि इंटरफेस के करण, कि कर रहा कि post mitotic phase के कर रहा कि both A and B, इसका right answer है, both A and B, यह इसके प्रोमाइटोटिक फेज और इंटर फेज, दोनों इसका, यानि D's का सहे उत्तर है, 43 का D is the right answer, अगले question की अगर बात करें, question number 44 क्या करा है, इसको भी देव लेते हैं, 44 number, करा देप्लॉइड नंबर आप क्रोमोसोम इन पाइसम सेटाइवम, पाइसम सेटाइवम में करा 2N, देखिए हम आपको बता दें, कितने जोड़ी, 7 जोड़ी होते हैं, 7 पी जोड़ी अगर गुणा करेंगे, तो 7 दूनी कितना हो जागा, 14, तो 8 करा, 10 करा, 7, यहां करा है कि डिपलॉइड नंबर में, ठीक है, डिपलॉइड नंबर तो इसका right answer क्या हो जागा, क्वेशन नंबर 45 की, तो यहां देखिए, कह रहा है कि nucleosome core is made up, आप nucleosome core किसका बना होता है, कह रहा है, किसका बना होता है, पहले H2A होता है, H2A कहीं है, यहां है H2A, H2B, H3 and H4, इसका D सही answer है, D's का right answer है मेरे भाई, समझ रहे हैं, तो 45 का क्या हो गया, D's का सही उत्तर हो गया, अगला question देख लिए, question number 46 क्या कह रहा है, उसको भी देख लिएते है, question number 46, कह रहा है, the diameter of GDNA molecules, GDNA का diameter कितना होता है, कह रहा है, तो इसका right answer है, 18 angstrom, कितना होता है, 18 angstrom होता है, 46 का A number, इसका सही उत्तर है, 47 number देखिए, question क्या कह रहा है, 47 number की तरफ अगर बढ़ें तो वो क्या कह रहा है, 47 number, कह रहा है कि split genes are made up of, split gene किसका बना होता है, ऐसा कह रहा है, कह रहा है कि cistron and intron, exon and cistron, exon and intron, और कह रहा है, recon and muton, इसका right answer is exon and introns, exon and intron is the right answer, ठीक है, question number 48 को देखते हैं, question number 48 क्या कह रहा है, उसको भी देख लेते है, question number 48, कह रहा है, यह pregnant woman, ये गर्भती महिला है, who has done amino test, यानि वो test कराती है, find out, पा जाता है एक extra bar body, और क्या पा जाता है, एक extra bar body पाई जाती है, इन हर embryo, उसके भून में extra bar body पाई जाती है, the syndrome which is likely to be associated with the embryo, मलब उसके embryo में कौन सा जो है, करा कि syndrome है, करा कि patow syndrome है, कि clean filter syndrome है, कि down syndrome है, edward syndrome है, इसका right answer क्या होगा, clean filter, अगर extra bar body act हो है, तो क्यों सा syndrome होगा, clean filter syndrome होगा, इसका right answer क्या है, clean filter syndrome है, clean filter syndrome is the right answer, ठीक है, अगले question की अगर बढ़े है, हम question number 49 क्या करा है, उसको भी देख लेते है, question number 49, करा कि hemophilia, is hemophilia क्या है, करा कि autosomal है, कि Y linked है, कि X linked है, कि Z linked है, तो उन्चास नमर क क्यां सा वाय लिंग्ड है, एक्स लिंग्ड है, क्यां सा ये एक्स लिंग्ड अर्था, डीज का सही उत्तर है, अगला क्वेशन पचास देखे, क्वेशन नमबर पचास, क्या कह रहा है, देखे 28 मिनेट लगभग हो चुके, 28 मिनेट और जितना ज्यादा ज्यादा क्वेशन करा सके, उतना बहतिनी होगा, ठीक है, लगभग आधे गंटे होने वाले हैं, क्रा, लाइफ ओर्जिनेटेड इन दा इरा, लाइफ ओर्जिनेटेड किस इरा में, लाइफ जीवन की उत्पत्ती हुई, किस इंधा में जीवन की उथपती हुई ऐसा कह रहा है किप्रोटीरो जो ँटी किम्सो जो अई किसीनो जो इक इसका राइट आंसर है प्रिकामियम में ठीक है किसमें प्रिकाइब्रियन में अगला देखे है अगला question क्या कह रहा है एक क्यावन नंबर का question उसको भी देखते हैं क्यावन नंबर का कर रहा कि AIDS disease was reported firstly सर प्रथम AIDS जो रोगी है कहां पाया गया कर रसिया में कि जर्मनी में फ्रांस में कि USA में कहां देखा गया AIDS रोगी समझ रहे है इसका right answer एट रोगी सबसे पहले कहां USA में कहां पर USA संयुक्तराज अमेरिका अगला question क्या कर रहा है उसको भी देखिए कर रहा है कि Archaeopteryx इजा connecting link between जो Archaeopteryx होता है किसके किसके बीच की कड़ी है मैंने कहा था Array BR Array BR ठीक है Array का मतलब Archaeopteryx की B बड आरक मतलब Reptile ठीक है मैंने कहा था Array BR मलम है ठीक है तो कहा रहा है कि किसके किसके बीच की कड़ी तो Reptile और Bird कहा है रेप्टाइल से है और Bird कहा है यह है तो इसका right answer क्या है C इसका right answer क्या है C अब देखिए अगला question number 33 क्या करा है उसको भी देख रहेते है question number 33 को तो कहा रहा है Homo erectus is the scientific name Homo erectus किसका scientific name है करा Java मानो, Peking मानो Java and Peking मानो कहीं कहीं एक कहीं तो देखता है कहीं कहीं दोनों देखते है Java Peking इसका right answer क्या होगा C is the right answer अगला question number 34 क्या कह रहा है उसको भी देखते है कह रहा है कि National Dairy Research Institute situated in ठीक है NDRI कहा है National Dairy Research Institute कहां इस्थित है कहा है लखनव में है कि पटना में कि लुधियाना में कि करनाल में तो कहा है यह है करनाल में कहा है मेरे भाई इसका right answer है करनाल C अगला question देखिए अगला question क्या करा है उसको भी देख लेते हैं कि अगला question क्या करा है 55 number का करा है कि BodyX mixture was first used in BodyX mixture का use सबसे पहले कहा हुआ करा है जर्मनी में कि Japan में कि France में कि USA में BodyX mixture का use सबसे पहले कहा हुआ यह आपको बताना है यह हुआ फ्रांस में कहा मेरे भाई फ्रांस में अगला question देखिए question number 56 क्या करा है उसको भी देख लेते हैं इसलिए भी मैं जल्दी जल्दी करा रहा हूँ light कट गई है मेरे भाई कभी न वाटर धाम हो जाए कुछ कहा नहीं जा सकता इसलिए ठीक है देखिए आप लोग नराज और राज नहीं हो येगा कि गुरुजी देखिए commentement नहीं पढ़ते हैं अब बड़े फास फास चले भी जा रहे हैं समझ रहे हमें कभर भी कराना है मेरे भाई और सभी चीजों को ध्यान में रख करके चलना है ठीक है इसलिए आप लोग नराज और राज नहीं हो येगा समझ रहे हैं करा है कि BCG BCG vaccine is a preventive measure against किसके परती BCG का vaccine दिया जाता है किसे TB में दिया जाता है था टूबर कुलोसिस 56 का क्या हो गया A number इसका सही उत्तर है अगला 57 number का question क्या करा है उसको भी देख लेते हैं 57 number का question करा है कि which of the antibody molecule is made of two monomer कौन इसमें से antibody दो monomer की बनी होती है ऐसा करा है करा IgM, IgA, IgD, IgG ठीक है कितने दो monomer की कौन बनी होती है इसका right answer क्या होगा इसका सही उत्तर क्या होगा इसका सही उत्तर IgA IgA is the right answer question number 81 क्या करा है उसको भी देख लेते है question number 81 क्या रहा है कि LSD LSD is obtained from किससे प्राप्त होती LSD कर राउल पिया कैना बिस पेवर क्लेवी सेफ इसका right answer है क्लेवी सेफ क्लेवी सेफ DNA fingerprinting का base क्या होता है किसके अधार पर है कर रहा knowledge of human karyotype knowledge करता है human karyotype का कहरा occurrence of RFLP RFLP समझ रहे है कि इसका मतलब restriction fragment length polymorphism इसका right answer यही है मेरे भाई 20 का सही उत्तर है 20 का right answer है ठीक है तो अगला question क्या क्या है उसको भी देख लेते है 60 number का question क्या कह रहा है वही देख लेते है कह रहा है कि world population day 200 जन संख्या दिवास कब मना जाता है कह रहा है 16 October को 3 October 5 June 11 July इसका right answer क्या है 11 July को मना जाती है 200 जन संख्या दिवास हम दो हमारे दो नहीं यहाँ एक एक खाय समझ रहे है कह रहा है कि अगला की 60 number का question देखे 60 number में कह रहा है कि infective stage आप plasmodium to mine यानि मनुष्य के लिए plasmodium की infective stage क्या है कह रहा है tropho joint है कि sporo joint कि mirror joint कि size on इसका सही उत्तर क्या है मिरभाई इसका right answer क्या होगा इसका right answer is sporo joint क्या है इसका right answer is sporo joint अगला question देखिए अगले question की अगर हम बात करें question number 68 कह रहा है which are the following animals are highly used visual ठीक है कोन इसमें से junk to highly visual होता है करा insect होता है कि mammals fishes कि bird तो इसका right answer क्या है इसका देखिए बदा दो जो tgt है tgt या PGT आप जानते है उसमें 125 प्रसन आता है आइ 125 प्रसन में j Physics भी होता है बात्नी भी होता है ज्लोजी के अगर 62 रहेंगे तो बात्नी के 63 रहेंगे अगर इसके 63 रहेंगे तो इसके 62 रहेंगे तो एक खंड हुआ finished भाई लाइट कट गई है जिस कारण से अब इन्वाटर हो सकता एक धड़ाम हो जाए मैं अगला खंड स्टार्ट करूँ बीच में रुके ना इसलिए मैं आज के लेक्चर बस यहीं तक रखता हूँ ठीक है और आपको हमारा यह लेक्चर कैसा लगा आप लोग एक मज़ेदा जोरदार दंदार कमेंट करके जरूर बताएगे तो आज के हमारे इस लेक्चर में दोस्त बस यहीं तक रखते हैं फिर मिलेंगे नेक्ष लेक्चर साथ और आप लोगों को मैं एक सुभ कामनाई देना चाहता हूँ मेरे भाई सुभ कामनाई देना चाहता हूँ आप लोग आप लोगों का जो एक्जाम है बिलकुल अच्छा सा जाए और मैनी मैनी हमारी तरफ से धेर सारी हार्दिक सूभ कामना हैं, सूभ हासी रवाद हमारी तरफ से कि आप सभी लोगों का सेलेक्शन हो और तभी आपकी सफलता मतलब मेरी सफलता जब आप खुश होंगे तभी मैं ठीक है तो चलिए आज के हमारे इस लेक्चर में बस यहीं तक फिर मिलेंगे नए लेक्चर के साथ ओके जैहिंद।